Hello Everyone, दोस्तों डेली हमारी लाइव क्लासेस चलती हैं यूट्यूब पर सुबह 9 बजे EDITORIAL की और रात में 9 बजे चलती है हमारी INTERNALRELATIONS की, और एनवायरनमेंट की भी क्लासेस हमारी चलती हैं डेली दिन में 4 बजे। तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे लाइव क्लासेस चलती हैं UPSC पर्सपेक्टिव से। आज का जो डिस्कशन है दोस्त हमारा, वर्ल्ड्स की पहली Covid-19 vaccine जो क्लेम करी है रशिया ने, उसके बारे में हम जानेंगे कि उसके क्या क्लेम है और कहाँ से ये नाम पड़ा स्पुतनिक। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये रशिया का क्लेम किया है, कोई कंफर्मेशन नहीं है। हम पूरा जो डिस्कशन करेंगे वो आज क्लेम पे करेंगे कि रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने क्या कहा, रशिया के डिफेंस मिनिस्टर ने कहा, उन सब की बातें हम करेंगे। मेरी तरफ से इसका कोई क्लेम नहीं, जो उनकी रिपोर्ट्स आई हैं उसी पे आज हमें आ रहा पूरा ये डिस्कशन रहेगा। तो सबसे पहले ये स्पुतनिक जो नाम आया है, स्पुतनिक रशिया ने पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट लॉन्च करी थी, उसका नाम स्पुतनिक रखा था 1957 में, जब कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ था। तो उस टाइम पे स्पेस रेस लगी थी यूएसए और यूएसएसआर रशिया के बीच में। उस टाइम पे स्पुतनिक उन्होंने पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट लॉन्च करी थी जिसका नाम स्पुतनिक था। उसी स्पुतनिक के नाम से इन्होंने अपना कोविड वैक्सीन तैयार किया है। सेकंड, रशिया की जो वैक्सीन है वो याद रखिएगा adenovirus based viral vector vaccine है, which is combined with the spike protein of the SARS-CoV-2 virus to induce an immune response in the body. Adenovirus जो दोस्त एक वायरस होता है वो सिंपली आपका जैसे कॉमन कोल्ड वायरस होता है वैसे ही एक सार्स का वायरस है जो इसमें डाला जाएगा, बॉडी में इंड्यूस किया जाएगा ताकि आपकी बॉडी की जो इम्यूनिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाए। कुल मिला के ये एक पैथोजन है जो आपकी बॉडी में इंड्यूस किया जाएगा जिससे आपका इम्यूनिटी रिस्पॉन्स बहुत तेजी से हो जाएगा। और इसका क्लेम रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन ने, उन्होंने कहा ये काफ़ी सेफ है और इससे इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ती है और ये Covid-19 को रोकने के लिए बहुत एक अच्छी वैक्सीन है, इसलिए उन्होंने अपनी डॉटर पे भी ये टेस्ट कराया है और जो काफ़ी पॉजिटिव रहा है। दूसरा, ये जो वैक्सीन है ये बनाई है Gamaleya research institute and the Russian defence ministry, इन दोनों ने मिलके ये बनाई है। तो prelims point of view information याद रखिएगा, गामालिया रिसर्च इंस्टीट्यूट और रशिया की डिफेंस मिनिस्ट्री ने इसको मिलके बनाया है। और रशिया के जो हेल्थ केयर मिनिस्टर हैं माइकल मुराशको, उन्होंने इन्फॉर्म किया है जो कोविड वैक्सीन है वो काफ़ी सेफ है और इफेक्टिव है। कौन सी वैक्सीन? SPUTNIK5। इसमें हम आगे बढ़ेंगे कि जो ट्रायल होते हैं, तीन फेज के ट्रायल होते हैं, phase 1, phase 2, phase 3। Phase 1 generally initial trial होता है और फेज 3 जनरली ह्यूमन ट्रायल होता है जो फाइनल ट्रायल होता है। तो इसके जो फेजेस हैं वो काफ़ी नॉन ट्रांसपेरेंट है। फेज वन जो ट्रायल किया था, क्लिनिकल ट्रायल जिसको कहते हैं, ये रशिया ने किया था और इसके लगभग लगभग ये मेजरली किया था मिलिट्री पर्सनल पे, जिनकी आमतौर पे इम्यूनिटी काफ़ी अच्छी होती है, तो वो सक्सेसफुल रहा था वहाँ पे। फिर जो उसका फेज टू चला था, फेज टू पे कब खत्म हुआ, कब स्टार्ट हुआ, ये किसी को कोई जानकारी नहीं हुई थी। ये एक महीने बाद स्टार्ट हुआ था जुलाई में, जैसे ही आपका फेज वन खत्म हुआ था जून में। इसकी रिपोर्ट पब्लिक करी थी, फेज वन की रिपोर्ट कि हमने इतने वॉलंटियर पे ये किया है और ये मिलिट्री पर्सनल थे और ये सक्सेसफुल रहा। बट फेज टू कब स्टार्ट हुआ, कब खत्म हुआ, ये उन्होंने पब्लिकली नहीं किया। और फेज थ्री भी ऐसे ही कि फेज थ्री उन्होंने ह्यूमन ट्रायल कब स्टार्ट किया और कहाँ, उनके हिसाब से उन्होंने कई लोगों पे किया है और वो सक्सेसफुली रहा है, इसलिए उन्होंने परमिशन दे दी है, उसको रेगुलेटरी अप्रूवल मिल चुका है। अब एक और क्वेश्चन आता है कि अगर ये वैक्सीन सही है और इफेक्टिव है तो ये मार्केट में कब तक आएगी, जो रशिया की जो वैक्सीन बनी है, और कौन इसको सबसे पहले रिसीव करेगा। तो इनके deputy prime minister Tatiana Golikova ने कहा है कि जो इसका इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो सितंबर में स्टार्ट होगा और उस वैक्सीन का जो ऑफिशियल नाम रहेगा वो ये रहेगा गैम कोविड वैक लियो। तो ये इंपॉर्टेंट ये नाम है, याद रखिएगा। जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन रहेगा उसका नाम रहेगा गैम कोविड वैक लियो, जो सितंबर से मास प्रोडक्शन होगा और जनवरी 2021 में ये सर्कुलेट होना स्टार्ट हो जाएगा। जो सिविलियन सर्कुलेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा अगली साल जनवरी 2021 में। और ये सबसे पहले किसको मिलेगा, जो ये क्वेश्चन था हु विल रिसीव फर्स्ट, तो सबसे पहले जो हेल्थ वर्कर्स हैं, जो कोरोना वॉरियर्स हैं, उनको मिलेगा और साथ में टीचर्स को मिलेगा। ये पहले ग्रुप है जिनको सबसे पहले रशिया वैक्सीनेट करेगा। अब ये बात आती है कि क्यों कंसर्न उठ रहे हैं इस वैक्सीन पे, रशिया की इस Covid-19 vaccine पे। इसलिए कि दोस्त की एक वैक्सीन बनाने में टाइम काफ़ी लगता है, सालों लग जाते हैं। और ये इसके ट्रायल जो तीन ट्रायल हो गए, phase one, phase two, phase three, ये जून में स्टार्ट हुए और अगस्त सितंबर तक इन्होंने तीनों ट्रायल कर लिए और फाइनली इन्होंने अगस्त में डिसाइड कर लिया। जून में फर्स्ट ट्रायल हुआ, जुलाई में उनका सेकंड ट्रायल हुआ, थर्ड कब हुआ पता नहीं, और उन्होंने अगस्त में लॉन्च कर दी। तो इनके दो महीने के अंदर अंदर इन्होंने वैक्सीन कंप्लीट कर ली। बल्कि काफ़ी टाइम से ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका एक रिसर्च है जो Covid-19 vaccine में दवाइयाँ बना रही है, एक कंपनी है, दूसरी मॉडर्ना, फाइजर, ये सारी भी हैं जिन्होंने यूएसए की कंपनियां हैं, ये सब भी लगी हुई हैं कि वो कहीं ना कहीं अच्छी वैक्सीन बनाए और ये काफ़ी टाइम से लगी हुई है। वहीं ये जो है कोविड स्पुतनिक, ये दो महीने के अंदर अंदर कंप्लीट हो गई, तो काफ़ी ये कंपनियां सवाल उठा रही हैं कि कहीं ना कहीं सिटीजन को रिस्क में ना डाल दे ये वैक्सीन, अगर ये गलत हो गई या इसका कुछ रॉन्ग इम्पैक्ट पड़ गया तो। लेकिन रशिया का क्लेम ये है कि हमने दो महीने में इसलिए कंप्लीट करी क्योंकि ये जो वायरस है कोरोना वायरस, ये सेम है Middle East respiratory syndrome M E R S.
जो 2009-10 में आया था, तो उस पर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च हमने कर रखी है और सेम वायरस वैसे ही है एडिनो वायरस, जो हमने एक कोल्ड वायरस जो मैंने बताया कि आप इसमें इम्यूनिटी सिस्टम डेवलप हो सकती है उस वैक्सीन से जो हमें डाल रहे हैं। तो मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम में हमने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी है, इसलिए हमें इसमें कम टाइम लगा और हमने सेम वैक्सीन उसी तरीके की Covid-19 बना ली है। इसका दावा रशिया ये करती है कि सेम मर्स का ही एक Covid-19 एक एक्सटेंशन वायरस है, उसी की फैमिली का ये वायरस है। यूएसए के जो मेन है, जो आप देखेंगे ट्रंप साहब के साथ एक जो हमेशा रहते हैं, उनके सलाहकार हैं ये हेल्थ के, उन्होंने कहा है कि I do hope that the Chinese and the Russia are actually testing the vaccine before they are administering the vaccine to anyone, because claims of having a vaccine ready to distribute before you do testing is problematic at the very least. कि वो ऐसी आशा करते हैं कि अच्छा हो ये, और जो रशिया और चाइना जो भी वैक्सीन बना रहे हैं इन्होंने अच्छे से टेस्टिंग कर रखी है, कर रखी होगी, अगर वो सिटीजन से पहले वो खुद को करें। अगर सिटीजन कहीं ना कहीं अगर इसमें मास जब डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, मास सर्कुलेशन हो जाएगा, तब इसकी प्रॉब्लम और ज़्यादा क्रिएट हो सकती है। तो ये कहीं ना कहीं कंसर्न है यूएसए के जो हेल्थ सलाहकार हैं, जिनका नाम है डॉक्टर एंथोनी फॉस्की। अब आता है कि कौन सी कौन सी कंट्री है जिन्होंने ये रशिया की वैक्सीन खरीदने का कहा है या जो कह रहे हैं कि हमें भी चाहिए। तो सेवरल कंट्री हैं, वहाँ के जो एक हेड हैं रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड के किरिल डिमिट्रिव, उन्होंने कहा कि हमको बहुत ज़्यादा ऑर्डर आ रहे हैं, बहुत सारी कंट्रीज हमको बहुत ज़्यादा ऑर्डर मांग रही है थाउजेंड्स में, और इसमें नाम आता है इंडिया का भी। ब्राज़ील और इंडिया ये भी कई रुचि दिखा रही हैं कि हमें भी स्पुतनिक वैक्सीन चाहिए है रशिया से। तो इंडिया ने भी बोला है अगर ये सेफ और इफेक्टिव हुई वैक्सीन तो हम भी इसको खरीदेंगे रशिया से। अब फाइनली आता है डब्ल्यू एच ओ का क्या रिस्पॉन्स है। तो डब्ल्यू एच ओ का रिस्पॉन्स अभी कुछ नहीं है। डब्ल्यू एच ओ ने यही कहा है कि हम इस पे नज़र रख रहे हैं, इस पे रिव्यू कर रहे हैं क्या है क्या नहीं है। और डब्ल्यू एच ओ की फाइनल अथॉरिटी से पहले इसे कई ट्रायल से होके गुजरना पड़ेगा, इसलिए हम अभी रशिया की अथॉरिटी से बात कर रहे हैं कि उन्होंने कैसी वैक्सीन बनाई है, क्या-क्या उसमें है, उसमें सारे सेफ्टी और सारा प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें हुई हैं, उसी के बाद हम इसको फाइनल अप्रूवल देंगे। तो हाल फिलहाल में अभी Sputnik5 वैक्सीन को डब्ल्यू एच ओ का अप्रूवल नहीं है। तो ये था दोस्त अभी तक का जो पूरा स्पुतनिक वैक्सीन का था। डब्ल्यू एच ओ का क्या है, डब्ल्यू एच ओ ने मना कर रखा है, रशिया ने बोला है कि हमने सारे प्रूफ कर रखे हैं, इतनी जल्दी इसलिए कर लिया क्योंकि उसने बोला है कि MERS Middle East respiratory syndrome पे काफ़ी ज़्यादा रिसर्च हो चुकी है और हमने उसी हिसाब से Covid-19 की भी वैक्सीन बनाई है। लेकिन यूएसए के कंसर्न है क्योंकि ये सारी यूएसए की कंपनी है, मॉडर्ना, फाइजर और ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका जो काफ़ी टाइम से लगी है, लेकिन उससे पहले रशिया ने वैक्सीन बना ली, तो ये सारे कंसर्न है उसके भी है। और रशिया की ये जो वैक्सीन है स्पुतनिक कब आ जाएगी, ये सिविल सर्कुलेशन हो जाएगा अगली साल जनवरी 1 से, और इसका जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो सितंबर से ही स्टार्ट हो जाएगा।
और इसके नॉन ट्रांसपेरेंट हैं, इसके जो तीन महीने में इसने तीन फेज ट्रायल कर लिए, phase one, phase two, phase three trial, इससे काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी की भी बात आ रही है कि क्या ये हो सकता है या क्या नहीं हो सकता है। तो इसमें मैंने आपके सारे कवर कर दिए होंगे। आई होप मेरे सारे डाउट आपके Sputnik 5 vaccine के रिगार्डिंग। आई होप दोस्त ये आपको वीडियो वैल्यूएबल लगा होगा। अगर आपको काम पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आपको इसी टाइप के कोई करंट इवेंट्स के और जो आपको चाहिए हैं वीडियो जो आपको समझ में प्रॉब्लम आ रही हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। विद इन वन वीक आपके लिए वो वीडियो भी मैं ला दूंगा। Thank you for watching.